हेलो दोस्तों, क्या चल रहा है आजकल? और पिछले मिशन में हमने दोस्तों देखा था कि हमने कैसे धूम धड़ाके से फ्रैंक के ठग से कुछ ज़रूरी इंफॉर्मेशन ले ली। और आज हम दोबारा खेलेंगे gangster vegas, जिसमें आज हम बहुत ही अमेजिंग मिशन जो है करने वाले हैं। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। अगर आपने हमारे YouTube channel pratham the pro gamer को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और लाइक भी कर दीजिए इस कमाल की वीडियो को। तो दोस्तों, पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे हमने फ्रैंक के एक फ्रैंक के गैंगस्टर से कुछ ज़रूरी इंफॉर्मेशन निकाली, जो कि बहुत ही मुश्किल था क्योंकि पुलिस भी उनके साथ थी। मुझे ऐसे नहीं समझ आ रहा है कि गैंगस्टर की मदद पुलिस क्यों कर रही है। ये तो बहुत ही ज़्यादा गलत और बहुत ही ज़्यादा गलत बात है। लेकिन दोस्तों, ये गेम बहुत ही कमाल है क्योंकि ये बिल्कुल जी टी ए फाइव की तरह गेम है। मुझे इस गेम को खेलने में बहुत ही मज़ा आता है और मुझे comment कीजिए कि आपको कितना मज़ा आता है इसमें खेलने में। तो चलिए बिना देर कर वीडियो कर लेते हैं शुरू। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा गलत सीन हो गया है। जो फ्रैंक है, यानी कि हमारा दुश्मन गैंगस्टर है, उसने हमें पकड़ लिया है और अब हम उसके लिए काम करना पड़ेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत बात है। हम तो इनकी नज़रों में सिर्फ एक नौकर बनकर रह गए हैं। पहले वेरा ने हमें नौकर बनाया और अब फ्रैंक ने हमें नौकर बनाया। तो अब हम इसके दोस्त की मदद करने वाले हैं, जो कि है गुडमैन, और इसका टाइटल है one of Frank's friends need a favour. तो इनको तो फेवर की फेवर की चाहिए होता है और इन्हें तो कोई और काम ही नहीं है, सारा दिन लड़ते रहते हैं और इनके लड़े हुए काम को सही हमने करना होता है। ओ देखो, ओह क्या कितना गुस्से में है। ओह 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 ओ भाई कितना गुस्से में है। ओ भाई कितना गुस्से में है। भाई शांत हो जा भाई, भाई शांत शांति। ओ आ गए हम। ये तो मुझे लगता है हमें कच्चा चबा जाएगा। हाँ। <laughs> फ्रैंक्स बॉय, ये फ्रैंक का बच्चा थोड़ी ना है जो फ्रैंक्स बॉय। <laughs> वक्त आने पर ना फ्रैंक जैसे हजारों को मारेंगे और वेगास के सबसे बड़े गैंगस्टर हम बनकर दिखाएंगे। अगर तू ज़्यादा बोला ना गुड मैन तो तुझे यहीं पर गाड़ दूंगा मैं। चुप यार, इसे कहो कोई कि ये आवाज़ नीची कर कर बात करे, वरना मैं इसका मुंह तोड़ दूंगा। और अब हम इसकी मदद कर रही हैं इसके साथ जो फ्रॉड हुआ है उसे सही करने के लिए। मैं चाहता तो नहीं इसकी मदद करना, वैसे मैं चाहता तो कुछ नहीं करना, सिर्फ गैंगस्टर ही करना हूँ, लेकिन हम इस वक्त इनके नौकर हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, तो हमें करना पड़ेगा। ये वैसे हमारी गाड़ी है तो हम इसको ध्यान ध्यान से चलाने वाले अब, क्योंकि ये बहुत ही कमाल की गाड़ी है। लैम्बोर्गिनी को भी ये पीछे छोड़ दे। ओ भाई लगता नहीं है इसका पुर्जा पुर्जा भी बचेगा।
तो चलो यार, ठोक देते हैं इसे भी, कोई बात नहीं, हम नई गाड़ी ले लेंगे, इस जैसी तो हमें हज़ार मिल जाएंगी। तो अब हम मरीना में जा रहे हैं। मैं बिल्कुल भी उसकी मदद करने नहीं चाहता, पर हम मजबूर हैं, क्योंकि अगर मैं फ्रैंक का फ्रैंक के मत फ्रैंक के बंदों ने हमारे माथे पर गोली नहीं रखी होती ना, तब तक तो मैं कब का कमाल कर जाता और फ्रैंक को भी मार देता। लेकिन क्या करें, हम मजबूर हैं, उसने हमारे पीछे बंदे भी लगा रखे हैं। अगर हमने कोई भी चालाकी करने की कोशिश की ना तो वो सीधा हमें ठोक देगा, और ऐसा ठोकेगा कि हम कभी भी किसी को ठोकने जैसे नहीं रहेंगे। तो इस वक्त हमारी भलाई और सभी और इस जेसन की भलाई भी इसी में है कि ये चुपचाप जाए और फ्रैंक का काम करे। अगर ये ऐसा नहीं करेगा तो ये तो जानता है ही है कि इसके माथे पर वो ऐसी गोली पड़ेगी कि ये कभी ज़िंदा नहीं हो पाएगा। वैसे ये रास्ता बहुत बड़ा था मरीना तक पहुंचने का। कोई बात नहीं, अब हम पहुंचने वाले हैं, बस दो तीन और मोड़ और हम पहुंच गए मरीना तक। वैसे ये रास्ता बहुत ही ज़्यादा बड़ा था। ओ भाई, ये गाड़ी तो आज टूटेगी, आग ना लग जाए कहीं इस गाड़ी में। मुझे लग रहा है दोस्त इस गाड़ी में आग लग सकती है, लेकिन हम, हम जल्दी पहुंच जाएंगे इसलिए शायद आग ना लगे। ओ पुलिस की गाड़ी ठोक दी। नहीं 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 भाई, पुलिस के साथ फ्री का पंगा नहीं चाहिए इस वक्त। ओ भाई क्या घर, क्या जगह है भाई, लगता है ये किसी का घर है। यहाँ पर मिशन करना है फिर तो मज़ा ही आ जाएगा। तो देखते हैं दोस्तों। ओ भाई ये क्या हो रहा है, ये बिजनेसमैन है। ओह बिजनेसमैन को मार रहे हैं, तो मुझे लगता है इसे बचाना है हमें। ओ भाई कितना मार रहे हैं, मार दो भाई इसे, मार दो मार दो, मैं नहीं बचाना चाहता। आ, आ, मनी। ओ भाई कितना ज़ोर ज़ोर से मारे भाई, थोड़ा सा तो बख्श दो। लगता है अब इसकी मदद हमें ही करनी पड़ेगी, अगर हमने ऐसा नहीं किया तो इसे ये जान से मार देंगे। तो छोड़ दो भाई लोगों। तो अब तो ये गए, क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ गया है और इनको न मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। अगर इसे कुछ किया ना तो तुम्हारी जान ले लूँगा। तो हाथ ऊपर करो। हाँ, बचा लिया। तेरे सड़े से थैंक्स की हमें कोई ज़रूरत नहीं। अगर तुम हमारी मदद ही करना चाहता है तो हमें कमाल का घर दिला दे, बस इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं चाहिए। हाँ, मैं इसे मारकर खुद ही मनी रख लेता अगर फ्रैंक ने हमारे सर पर गोली ना रखी होती। तो चलिए दोस्तों, अब यहाँ से भागने का वक्त हो चुका है, तो चलते हैं। वाह भाई क्या बोट है इस।
और अभी दोस्तों हम इस बोट को जल्दी से जल्दी मरीना में डिलीवर करना है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। मुझे तो पहली बार मज़ा आ रहा है क्योंकि इतनी बड़ी राइड होने वाली है। आप देख सकते हैं दोस्तों हम पूरे थाउजेंड मीटर दूर हैं। ओ भाई कहीं मैं ज़मीन पर ना चला जाऊं वरना मुश्किल हो जाएगी। अगर दोस्तों मैं एक बार ज़मीन में चला गया ना तो बोट को दोबारा पानी में उतारना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, या यूँ कहूँ नामुमकिन है। आप सोच रहे होंगे नामुमकिन कुछ नहीं होता। हाँ दोस्तों कुछ नहीं होता, लेकिन ये एक चीज़ सच में नामुमकिन है। ट्राई कर दीजिए, आपको मेरी बात पर हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाएगा और इसकी गारंटी मैं देता हूँ। तो चलिए दोस्तों अब थोड़ी सी स्पीड अप कर लेते हैं वरना हमें बहुत ही ज़्यादा देर लगने वाली है। लेकिन ध्यान से, अगर हम एक बार ज़मीन पर चले गए तो मुश्किलें बहुत बढ़ जाएंगी। उम्मीद है हमारे पीछे कोई भी पुलिस नहीं है। अगर मेरे पीछे कोई भी पुलिस होती तो मुश्किल आ जाती। चलो दोस्तों फायर करते हैं। ओ भाई यार, ओ भाई उड़ो, नहीं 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 नहीं, गिरना मत। बहुत अच्छे, बहुत सही। और अब हमें यहाँ पर डिलीवर करनी है और ये हो गया हमारा काम एक नौकरों वाला। और अब हम फ़ोन कर रहे हैं गुडमैन को, जो कि फ्रैंक का दोस्त है। हाँ, हमने इसकी कितनी मदद की और इसने हमें thank you तक नहीं कहा। दोस्तों कैसी लगी आज की वीडियो? अगर अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel pratham the pro gamer को और लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। चलिए दोस्तों मिलेंगे अगली और कमाल की वीडियो में, तब तक tata bye bye, see you soon.